तो क्या हाल है मेरे भाइयों के? सब बढ़िया है ना? वैसे हाल तो उनके बुरे होंगे जो स्पॉन्सर्ड और पेड वीडियोस देख के Oppo Reno 6 परचेज कर चुके हैं, because आज मैं कर रहा हूँ इसका camera comparison OnePlus Nord 2 के साथ। इस वीडियो के लिए आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स भी आ रहे थे, भाइयों ने बोला है तो मैंने परचेज कर लिए थे दोनों ही फ़ोन्स। अब गाइस कैमरा जब मैं टेस्ट कर रहा था ना, मतलब मेरे तो बिल्कुल ही होश उड़ गए और मुझे लगा कि भाई झूठ बोलने की जो सारी लिमिट होती है वो क्रॉस हो चुकी है। काफ़ी वीडियोस तो मैंने भी देखी हैं। Oppo Reno 6 thirty thousand rupees में वैल्यू फॉर मनी फ़ोन है, एक ऑलराउंडर फ़ोन है। कईयों ने तो Oppo Reno 6 को थर्टी थाउजेंड में बेस्ट कैमरा फ़ोन ही बता दिया, मतलब <laughs> हद ही होती है यार। अगर भाई का कंटेंट आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हो। अगर दिल करे तो कर देना। अम, कैमरा पे सजा मैं नहीं बोलना चाहूँगा। OnePlus Nord 2 में जो प्राइमरी सेंसर है 50 मेगापिक्सल का, इसमें OIS दी गई है। Oppo Reno 6 में 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है और यहाँ पे ES दी गई है, तो OIS इसमें नहीं मिलती है। बट खैर छोड़ो, वो सब हार्डवेयर है। इमेज क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी देख के आपके होश उड़ने वाले हैं। देखना एंड तक वीडियो, मज़ा आएगा। गाइस ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं डे लाइट कंडीशंस में ten eighty p thirty F P S पे, because इन दोनों ही फ़ोन्स के फ्रंट कैमरा से आप फोर के वीडियोस रिकॉर्ड नहीं कर सकते हो। Even ten eighty p sixty F P S पे भी वीडियोस रिकॉर्ड करने का ऑप्शन नहीं है। मैं इस बात से काफ़ी डिसअपॉइंटेड हूँ because दोनों ही फ़ोन्स का प्राइस थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है और ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी। इस टाइम पे डायरेक्ट सनलाइट आ रही है और आप क्लियरली नोटिस कर सकते हो मेरे फोरहेड, मेरी टी शर्ट की तरफ कि Oppo Reno 6 की वीडियो काफ़ी ज़्यादा ओवर एक्सपोज हो रही है, whereas OnePlus Nord 2 में भी एक्सपोजर थोड़ा सा और बेटर हो सकता था। बट अगर मैं Oppo से कंपेयर करूं तो थोड़ा सा बेटर एडजस्ट कर लेता है OnePlus Nord 2 का फ्रंट कैमरा एक्सपोजर। एक बार मैं ना आपको छाव में थोड़ा मूव करके दिखाता हूँ, थोड़ा शेडोज़ में। तो इस टाइम पे डायरेक्ट सनलाइट तो नहीं आ रही, बट स्टिल Oppo Reno 6 में थोड़ी सी ओवर वाइटनिंग है और थोड़ा सा एक्सपोजर और प्रॉपरली एडजस्ट करता तो वीडियो क्वालिटी अच्छी लगती। स्टेबल वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए दोनों ही फ़ोन्स में इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन दी गई है और मैं भाग रहा हूँ तो वीडियो तो दोनों ही फ़ोन्स की स्टेबल है। दोनों ही फ़ोन्स में 32 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है विद एफ टू पॉइंट फोर aperture और मुझे वीडियो स्टेबलाइजेशन तो ठीक लगी है। गाइस ये इमेज जब मैंने कैप्चर करी तो डायरेक्ट सनलाइट आ रही है मेरे फेस पे और आप नोटिस कर सकते हो दोनों ही फ़ोन के कैमरास एक्सपोजर एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, काफ़ी स्ट्रगल करते हैं। मेरा फोरहेड और मेरी टी शर्ट दोनों ही पिक्चर्स में ओवर एक्सपोज हो रहा है। बैकग्राउंड में हाईलाइट्स वेल मेंटेन्ड है। इवन इस सैम्पल शॉट में भी आप देख सकते हो डायनामिक रेंज दोनों फ़ोन के कैमरास डिसेंट कैप्चर कर लेते हैं because background में क्लाउड्स में जो हाईलाइट्स हैं वो दोनों पिक्चर्स में वेल मेंटेन्ड है।
लेकिन OnePlus Nord 2 का फ्रंट कैमरा डिटेल्स कैप्चर ही नहीं कर पाता, सेल्फीज काफ़ी हेजी आती हैं। Oppo Reno 6 की इमेज नो डाउट OnePlus से तो ज़्यादा शार्प है, लेकिन प्राइस को कंसिडर करते हुए मैंने बेटर डिटेल्स एक्सपेक्ट करी थी और इस टाइम पे डायरेक्ट सनलाइट नहीं आ रही थी तो दोनों कैमरास ने एक्सपोजर ठीक से एडजस्ट करा है। वेल, पोर्ट्रेट सेल्फीज में भी दोनों ही पिक्चर्स में डिटेल्स इनफ नहीं है, इवन कलर कॉन्ट्रास्ट भी थोड़ा और बेटर होना चाहिए था। अगेन इस टाइम पे भी डायरेक्ट सनलाइट आ रही थी तो दोनों ही पिक्चर्स काफ़ी ज़्यादा ओवर एक्सपोज्ड आई हैं। फ्रैंकली स्पीकिंग मुझे दोनों ही फ़ोन के फ्रंट कैमरास बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे हैं, काफ़ी बेकार परफॉर्म करते हैं। और फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ का मोटो जी सिक्सटी और सैमसंग एम थर्टी टू का जो फ्रंट कैमरा है वो इन दोनों ही फ़ोन से काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है। गाइस, ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं डे लाइट कंडीशंस में 1080p 30 FPS पे। दोनों ही वीडियोस में कलर कॉन्ट्रास्ट काफ़ी सिमिलर है, एज सच कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। और मैं नोटिस कर रहा हूँ कि OnePlus Nord 2 exposure थोड़ा सा पहले शिफ्ट कर लेता है as compare to Oppo Reno 6। एक बार ऑटो फोकस चेक कर रहा हूँ और फोकसिंग स्पीड तो दोनों ही फ़ोन्स की काफ़ी अच्छी है, काफ़ी जल्दी फोकस शिफ्ट कर लेते हैं। स्टेबल वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए Oppo Reno 6 में इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन दी गई है, OnePlus Nord 2 में ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन दी गई है। और मैं इस टाइम पे भाग रहा हूँ तो वीडियो स्टेबलाइजेशन मुझे OnePlus Nord 2 की बेटर लग रही है। Oppo Reno 6 की वीडियो थोड़ी सी और स्टेबल होती तो ज़्यादा अच्छा होता। और मैं नोटिस कर रहा हूँ डायनामिक रेंज भी OnePlus Nord 2 better capture कर लेता है as compare to Oppo Reno 6। अब ये वीडियो मैं 4K 30 FPS पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मैं नोटिस कर रहा हूँ Oppo Reno 6 में जो कलर कॉन्ट्रास्ट है वो ज़्यादा ओवर सैचुरेटेड है, कलर्स थोड़े से ज़्यादा बूस्टेड है, स्पेशली जब हम 4K में रिकॉर्ड करते हैं। और OnePlus Nord 2 में कलर्स प्रॉपरली मेंटेन्ड है, इवन डायनामिक रेंज भी OnePlus की वीडियो में थोड़ी बेटर है। और मैं वॉक कर रहा हूँ तो वीडियो काफ़ी स्टेबल है OnePlus की। Oppo Reno 6 में अब मैं भाग रहा हूँ और आप देख ही सकते हो पूरी दुनिया हिल गई है, वीडियो बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है because Oppo में 4K video record करते टाइम EIS work नहीं करती है, OnePlus में OIS work करती है। गाइस, ये मैक्रो शॉट्स मैंने दोनों ही फोन्स के प्राइमरी सेंसर से कैप्चर करे हैं और फर्स्ट सैंपल शॉट में मतलब आप देख ही सकते हो Oppo की इमेज में बैकग्राउंड में जो स्काई है वो ब्लोन आउट हो गया है। इमेज देखने में अच्छी नहीं लग रही है because ये एक्सपोजर को ठीक से एडजस्ट नहीं कर पाया। और OnePlus ने एक बैलेंसली एक्सपोज्ड इमेज कैप्चर करी है। अब ये मैक्रो शॉट दोनों ही फोन्स ने काफ़ी अच्छा कैप्चर करा है because दोनों ही पिक्चर्स में जो कलर्स हैं वो काफ़ी रियलिस्टिक है। OnePlus में बहुत थोड़े से कलर्स बूस्टेड है बट एज सच कोई मेजर डिफरेंस नहीं है। और इमेज को जूम करूं तो दोनों पिक्चर्स काफ़ी शार्प हैं, फ्लावर का जो टेक्सचर है वो दोनों पिक्चर्स में वेल मेंटेन्ड है। वेल, ये पिक्चर्स मैंने दोनों कैमरास में HDR mode enable करके कैप्चर करी हैं और आप नोटिस करोगे स्काई में क्लाउड्स में जो हाईलाइट्स हैं दोनों पिक्चर्स में वेल मेंटेन्ड है।
और एज सच ज़्यादा शेडोज नहीं थी, तो ये इमेज तो दोनों फ़ोन्स ने डिसेंट कैप्चर करी है। बट इस सैम्पल शॉट में अगर आप शेडोज़ में देखोगे तो हाइलाइट्स थोड़ी सी और बेटर एक्सपोज्ड होनी चाहिए थी। अगर मैं प्राइस को कंसिडर करूं तो थोड़ी सी बेटर डायनामिक रेंज एक्सपेक्ट करी थी मैंने दोनों ही कैमरा से। काफ़ी एवरेज डायनामिक रेंज कैप्चर करते हैं, लेकिन कलर कॉन्ट्रास्ट दोनों पिक्चर्स में क्लोज टू रियलिटी है। इवन दोनों पिक्चर्स में डिटेल्स भी इनफ है। इवन इस सैम्पल शॉट में भी बैकग्राउंड में बिल्डिंग की तरफ नोटिस करना, डायरेक्ट सनलाइट आ रही है बिल्डिंग पे और दोनों ही पिक्चर्स में जो बिल्डिंग है वो ओवर एक्सपोज्ड आई है। इवन फोरग्राउंड भी दोनों पिक्चर्स में थोड़ा अंडर एक्सपोज्ड है। तो डायनामिक रेंज दोनों ही फ़ोन के कैमरास काफ़ी एवरेज कैप्चर करते हैं। और मैंने लास्ट वीडियो में OnePlus Nord 2 का कैमरा Samsung A52 से कंपेयर किया था। आप क्लियरली देख सकते हो Samsung A52 काफ़ी बेटर डायनामिक रेंज कैप्चर कर लेता है। इवन मैंने अल्ट्रा वाइड एंगल शॉट्स में भी आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि OnePlus के अल्ट्रा वाइड एंगल शॉट्स काफ़ी ज़्यादा पिक्सलेट होते हैं। सेम इशू मैंने Oppo Reno 6 में भी नोटिस करा है, जिसमें सेम 8 मेगापिक्सल का ही सेंसर है और इमेज को जूम करते ही दोनों पिक्चर्स पिक्सलेट हो रही हैं। डिटेल्स मेंटेन करने में स्ट्रगल करते हैं दोनों फोन्स के अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस। मतलब थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के फ़ोन्स हैं और इमेज क्वालिटी मेरे को उस लेवल की दोनों ही फ़ोन्स की नहीं लग रही अभी तक। वेल, पोर्ट्रेट शॉट्स में मैंने नोटिस करा दोनों फ़ोन के कैमरास एक्सपोजर प्रॉपरली एडजस्ट कर लेते हैं। डायरेक्ट सनलाइट आ रही है इस टाइम पे, स्टिल दोनों पिक्चर्स ओवर एक्सपोज्ड नहीं आई हैं। इनफैक्ट दोनों पिक्चर्स को जूम करने के बाद दोनों ही पिक्चर्स में डिटेल्स भी ठीक है, इनफ है डिटेल्स, थोड़ी सी और बेटर हो सकती थी बट कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है। स्किन टोन्स भी ठीक है, काफ़ी नेचुरल है, लेकिन बैकग्राउंड ब्लर देखने में रियलिस्टिक नहीं लगता। जो डेप्थ इफेक्ट है वो थोड़ा और नेचुरल होना चाहिए था। बैकग्राउंड आप देख सकते हो काफ़ी सारे पोर्ट्रेट शॉट्स में थोड़ा अंडर एक्सपोज्ड आया है। बाकी एज सच कोई मेजर इशू नहीं है पोर्ट्रेट शॉट्स में, एजेस भी प्रॉपरली डिटेक्ट कर लेते हैं दोनों फ़ोन के कैमरास। अब ये वीडियो लो लाइट में रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं ten eighty P thirty F P S पे। OnePlus Nord 2 की वीडियो स्लाइटली बेटर एक्सपोज्ड है। बाकी दोनों ही वीडियोस में आप लाइट्स की तरफ नोटिस करोगे तो दोनों ही वीडियोस में एक्सपोजर की एज सच प्रॉब्लम नहीं है, लाइट्स ओवर एक्सपोज नहीं हो रही है और ये काफ़ी अच्छी बात है। और दोनों वीडियोस में एज सच ज़्यादा नॉइस भी नहीं है, डिटेल्स भी इनफ है। तो जब लाइटिंग इनफ होती है तो आप लो लाइट में डिसेंट वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो इन दोनों ही फ़ोन से। वेल, ये पिक्चर्स मैंने दोनों कैमरास में नाइट मोड अनेबल करके ही कैप्चर करी है। दोनों ही पिक्चर्स वेल एक्सपोज्ड आई हैं और आप लाइट्स की तरफ देखोगे तो दोनों पिक्चर्स में लाइट्स ओवर एक्सपोज नहीं हो रही हैं, तो काफ़ी अच्छे से लाइट्स को कंट्रोल कर लेते हैं दोनों फ़ोन के कैमरास। बट एक चीज़ मैंने नोटिस करी कि इमेज को जूम करने के बाद आप देख ही सकते हो OnePlus की इमेज में टेक्सचर काफ़ी शार्प है, Oppo Reno 6 की इमेज थोड़ी सॉफ्ट आई है। इनफैक्ट इस सैम्पल शॉट में भी एज सच ज़्यादा नॉइस तो नहीं है दोनों ही पिक्चर्स में, बट अगेन जूम करने पे OnePlus की इमेज ज़्यादा शार्प है।
और इस सैंपल शॉट में तो आई I mean mean, मैं हैरान हो गया हूँ कि OnePlus ने बहुत अच्छी इमेज कैप्चर करी है। इमेज स्लाइटली बेटर एक्सपोज्ड है as compare to Oppo Reno 6, but जो ओवरऑल इमेज क्वालिटी है वो मुझे OnePlus की एक्चुअली में काफ़ी इंप्रेसिव लगी है, because image में डिटेल्स काफ़ी अच्छे से मेंटेन करी है इतना लो लाइट में भी। Oppo Reno 6 की इमेज ये वाली थोड़ी हेजी आई है, ओवरऑल इमेज में डिटेल्स इनफ नहीं है। गाइस एंड में मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि फ्रंट कैमरा तो देखो दोनों ही फ़ोन्स का बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्म नहीं करता, और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ because दोनों फ़ोन्स का प्राइस यार थर्टी थाउजेंड रुपीज़ है, और रेयर कैमरा कहीं ना कहीं OnePlus Nord 2 का बेटर परफॉर्म करता है, स्पेशली लो लाइट में तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको भाई का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then you guys have a great day.